हेल्दी ब्रेकफास्ट सीरीज़ में बनाते हैं chana_soya_bites और बनेगा सिर्फ एक चम्मच तेल में। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने चना और सोयाबीन को पहले ही उबा फुला के रख लिया था। चना मैंने यहाँ चार घंटा फुलाया था। चना कुल पचास ग्राम है और सोया भी मैंने चौदह से पंद्रह पीस लिया है, इसे भी मैंने तो एक घंटा फुला लिया था। इन सबको हम लोग मिक्सी जार में डालेंगे दोनों को और थोड़ा सा एक चम्मच पानी डालकर इसे अच्छे से पीस लेंगे। बहुत महीन नहीं करना है, दरदरा में ही बहुत अच्छा टेस्टी बाइट बन के रेडी हो जाएगा। अब इसे दोनों को हम लोग एक साथ पीस लिए हैं। अब इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। उसके बाद बाकी के चीज़ें डालते हैं। बारीक कटा आधा पर प्याज, टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च मैंने डाला, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। अदरक लहसुन पेस्ट यहाँ पे मैंने बारीक लहसुन डाला है, अदरक नहीं डाला है, आप चाहे तो डाल सकते हैं। एक चम्मच हरा धनिया पत्ता, दो चम्मच बेसन, एक चम्मच के लगभग चौथी राइस फ्लावर है। इसके साथ इसका टेस्ट बहुत अच्छा होगा। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ब्लैक पेपर और गिनो स्वादानुसार नमक, थोड़ा सा जवाइन दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग के लिए। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये बहुत अच्छा से मिक्स हो गया है। इसमें बहुत ज़्यादा और बेसन डालने की ज़रूरत नहीं है, ये इतने में ही बनकर रेडी हो जाएगा। अब हम लोग इसे का शेप दे देते हैं। थोड़ा सा गोल करेंगे और हाथ से चपटा कर लेंगे। देखिए, ये शेप बनकर रेडी हो गया। सबको ऐसे ही हम लोग शेप बना लेंगे। थोड़ा सा हाथ में उठाकर इसे गोल करके और चपटा कर देंगे तो वो शेप में आ जाएगा। आप चाहे तो कोई और भी शेप बना सकते हैं। अब हम लोग पैन को गरम करेंगे, उसमें एक चम्मच तेल डालकर फैला लिए हैं। अब जो हम लोग कटलेट रेडी करके रखे थे उसे डालेंगे एक एक करके। जितना आप पैन में अट सकता है उतना डाल लें। और बहुत कम तेल का यूज किया है हमने। ये बहुत हेल्दी recipe है, आप लोग ज़रूर इसे एक बार ट्राई करके देखिएगा। अब हम लोग ढक्कन बंद करके कम से कम तीन से चार मिनट तक पकने देंगे एकदम धीमी आंच पे। ये बहुत कम तेल में बनाना होता है, इसीलिए इसका, इसे हम लोग ढक्कन ढक रख के एकदम धीमी आंच करेंगे तो दूसरे तरफ से पक जाएगा। ये देखिए, एक साइड में यहाँ पे मैंने चार मिनट पकाया था एकदम धीमी आंच में, दूसरे साइड पलट के फिर से चार मिनट तक पका लेंगे। चार मिनट बाद ढक्कन हटा के चेक करेंगे दोनों साइड से पका है या नहीं। ये देखिए, दोनों साइड से पक गया है। ये ये बाइट्स बन के रेडी हो गया है चना और सोया का। ये बहुत हेल्दी recipe है और इसमें बहुत कम खर्च में ये बन के रेडी हो जाता है और ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगता है। आप लोग ज़रूर इसे एक बार बना के ट्राई कीजिएगा। अगर recipe अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। Thanks for watching.